Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic second semester applied mathematics second के प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में। आप सभी को हम प्रीवियस ईयर पेपर 2018 से लेकर 2023 तक यानी लास्ट ईयर तक दिखाने वाले हैं। आपको कहीं ऐसी पीडीएफ नहीं मिलने वाली है जिसमें आपको 18 से लेकर 2023 तक का पेपर एक साथ मिल जाए। तो वीडियो को अंत तक देखिए, आप बहुत सारे पेपर देखेंगे, कहीं आपको 22 का मिल जाएगा तो कहीं आपको 23 का मिल जाएगा तो कहीं सिंगल 18 का मिलेगा। तो आप सभी पूरी मर्ज पीडीएफ को भी प्राप्त करेंगे हमारे द्वारा। कह रहा हूं कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, ऐसी पीडीएफ आपको कहीं नहीं मिलेगी। और ये मैथमेटिक्स की ही नहीं, आपको फिजिक्स की और भी जो सब्जेक्ट्स आपके चलते हैं सबकी पीडीएफ मिलेगी। और एक बार आप वीडियो को देख लोगे तो सारी पीडीएफ जो भी आने वाले सब्जेक्ट्स की हैं पता चल जाएंगी कि आपको कहां पर मिलने वाली है। टेलीग्राम को लेकर के परेशान है, टेलीग्राम पर नहीं मिलेगी, ध्यान से वीडियो को देखिएगा। इसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी मार्क कर दिए हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके 20 नंबर तो ऐसे पक्के हो जाएंगे। कैसे पक्के हो जाएंगे? क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो रिपीटेड होते हैं और कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो हमेशा से पूछे गए हैं। तो चलिए बिना देरी की अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। नीचे लिखा है यही पेपर फिर से आएगा। जी हाँ, हर बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर का आपने पेपर दे लिया है, आपको पता चल गया है कि Bteup में जो क्वेश्चंस होते हैं वो सिलेबस के अंदर ही होते हैं। कुछ क्वेश्चंस बाहर होते हैं वो अलग बात है, लेकिन आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे वो आपके रिपीटेड होंगे। तो इस बात का ध्यान रखें कि हमें रिपीटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। और मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो प्रैक्टिस का ही खेल है, ठीक है। तो इसमें जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छे स्ट्रांग बन जाओगे। तो चलिए बिना देरी के अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप polytechnic 2nd semester के स्टूडेंट्स हैं, आपके अगर फर्स्ट सेम में बैक भी आ गई है, ठीक है, तो आप अपनी अच्छी तैयारी को सेकेंड सेमेस्टर की कर सकते हैं, क्योंकि अभी आपका पेपर जो है वो 25 जून के बाद होने वाला है। तो सभी ब्रांचेस के स्टूडेंट्स के लिए कह रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स को प्राप्त कर सकते हो। आपको प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा, आपको Gyan With Sachin का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या आप सिंपली प्ले स्टोर पे Gyan With Sachin सर्च कर लीजिएगा। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पर मैसेज या कॉल भी कर सकते हो। और सभी सब्जेक्ट का मिलाकर टोटल नोट्स की जो प्राइस होती है वो 49 रुपीज़ आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। और जो भी ब्रांचेज हैं उसके अकॉर्डिंग वेरी भी करता है, कुछ ब्रांचेस की 29 है, किसी की 39 है। तो आप आराम से विजिट करना और अपने कोर्स को सिलेक्ट करिए और आराम से नोट्स को परचेज कीजिए। उस नोट्स में आपको पहले तो नोट्स मिलेंगे ही कंप्लीट, दूसरा आपको चैप्टर वाइज सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे और एग्जाम के समय आपको 10 दिन पहले टॉप 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। पिछले दो सालों से सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ही वीडियोस डालता हूं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आप सभी को बताता हूं। अगर आप सभी को विलेवेंस नहीं है कि हमारे द्वारा बताए गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आते, तो आप बहुत सारे जो फर्स्ट सेम के पेपर, थर्ड सेम के पेपर हुए हैं, आप टेलीग्राम विजिट कीजिए, वहाँ पर हमने हंड्रेड परसेंट लिखा था और वो क्वेश्चंस आए हैं। ठीक है, तो ये कुछ पुरानी चीज़ों के अकॉर्डिंग और पुराने सिलेबस, पुराने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेशन होती है, जो कि शायद आप सभी भी कर सकते हो और आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। तो चलिए प्रीवियस ईयर पेपर की तरफ आपको लेकर के चलते हैं। मैं फिर से आप सभी को कह रहा हूँ कि मैं भले आपका टाइम ले रहा हूँ, लेकिन आपके bteup सेमेस्टर एग्जाम में प्रीवियस ईयर पेपर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। तो प्रीवियस ईयर पेपर शायद ही आप सभी को कुछ इस तरीके से, कुछ इस फॉर्मेट में कोई दे पाए। वैसे मैं अपने, अपने तरीके से आप सभी को प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। देखिए ये 2018 का पेपर है, 2018 का पेपर मिलेगा, 19 का पेपर मिलेगा, फिर आपके 20 और 21 में पेपर नहीं हुए हैं, फिर आपको 22 और 23 का पेपर देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरीके का फॉर्मेट रहता है। शुरुआत में आप सभी को पता है कि 13 क्वेश्चंस रहते हैं, 14 क्वेश्चंस रहते हैं, जिसमें से आपको 10 करने होते हैं। वो आपके बड़े कंसेप्ट अगर क्लियर रहते हैं तो उसमें से हो जाता है। लगभग 5 इंटीग्रेशन के रहेंगे शुरुआत में, और 5 जो आपके आने वाले कुछ और चैप्टर्स हैं जो कि सर्कल है, ठीक है, तो उनसे क्वेश्चंस पुटअप होते हैं। इस बात का आप सभी ध्यान रखें। और 2 नंबर वाले में भी कुछ जो लास्ट के चैप्टर्स हैं उनसे ही क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन 5 नंबर वाले क्वेश्चंस जो भी होते हैं, ठीक है, 5 मार्क्स वाले, उनका चांसेस जो रहता है 95% वो आपका इंटीग्रेशन ही रहता है। इस बात का आप सभी ध्यान रखें। तो इंटीग्रेशन की प्रैक्टिस आप ज़बरदस्त तरीके से करिए। अगर हम तीसरे का दूसरा क्वेश्चन देखें तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसकी प्रैक्टिस आप ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपके 2018 का पेपर है। और तीसरा क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो दो क्वेश्चन इंटीग्रेशन के, अगर आपके इंटीग्रेशन क्लियर रहते तो 10 नंबर आपके यहाँ से फिक्स हो जाते। चौथा क्वेश्चन आप आ जाइए आराम से। चौथे क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन जो है वो इंटीग्रेशन का ही है, आप सभी देख सकते हैं। और ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। जी हाँ, सही कह रहा हूँ, कई बार रिपीट हो गया है। इस बात का आप सभी ध्यान रखें। और अगर हम पांचवें क्वेश्चन का पहला देखेंगे तो भी आपका इंटीग्रेशन ही है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है और ये आपका न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन के अंतर्गत आने वाला है, ठीक है। बहुत सारे रूल्स हैं, न्यूटन का रैप्सन मेथड है, न्यूटन रैप्सन मेथड है, बाइसेक्शन मेथड है, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे और देखिएगा अगला जो हमारा पेपर है वो उन्नीस का पेपर है। उन्नीस के पेपर को अगर हम विजिट करेंगे तो यहाँ पर भी देखेंगे तो इंटीग्रेशन की भरमार लगी हुई है, ठीक है।
और अगर आप तीसरे क्वेश्चन यानी बड़े क्वेश्चन के अंतर्गत आएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे तो ये भी दोनों इंटीग्रेशन ही है, ठीक है। उसके बाद अगर आप आ जाएंगे चौथे क्वेश्चन में, तो चौथे क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन, एक तो इंटीग्रेशन का पार्ट तो है ही, फिर एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन का ये क्वेश्चन जो मैंने हंड्रेड परसेंट लिखा है मेरे प्यारे साथियों, छः क्वेश्चन ऐसे हैं, छः क्वेश्चन। अगर आप छः क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं तो आपके दस नंबर फिक्स होने वाले हैं एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन से। हो सकता है कि दस नंबर नहीं तो एक क्वेश्चन फिक्स होगा। तो छः क्वेश्चन जो है वो मैं आने वाली वीडियोस में ज़रूर बताऊंगा, और लास्ट ईयर की वीडियो देखेंगे तो मैंने बता दिया है उन क्वेश्चंस को। मैं आपको बता दूं कि ऐसे क्वेश्चन जो कि कुछ भी उसमें चेंजेस नहीं होगा, डिजिट भी कुछ नहीं चेंज चेंज होने वाला है, बस आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है। तो आपको एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन का एक क्वेश्चन फिक्स रखना है, ठीक है। और जो क्वेश्चंस इंटीग्रेशन के भी आएंगे, ठीक है, वो डिफिनिट इंटीग्रेशन, डिफिनिट इंटीग्रल से सबसे ज़्यादा आने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे, नहीं तो आप अपने सामने प्रमाण भी देख सकते हैं, ठीक है। सिम्पसन का रूल जो है आप उसको देख लीजिएगा। जो मैं कह रहा था आप सभी से कि ये जो है ये पैटर्न बन गया था पिछले दो सालों का, पिछले साल पैटर्न ब्रेक हो गया है। क्या वो पैटर्न जो पिछले दो सालों से चला है उस पर फिर से भरपाई होगी? जी हाँ, उम्मीद यही है कि ये जो तीनों क्वेश्चन है पांचवें नंबर के न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन के, ये फिर से आप सभी के आने वाले हैं, तो इनकी प्रैक्टिस को आप नहीं छोड़िएगा। लास्ट ईयर हमने इनको ज़बरदस्त करा दिया था वीडियो, लेकिन ये लास्ट ईयर क्वेश्चन ही नहीं दिया गया। तो Bteup में कुछ इस तरीके से पैटर्न में चेंजेस होते रहते हैं, बट उम्मीद है कि ये फिर से एक बार रिपीट किया जाएगा क्वेश्चन। तो आप इन तीनों यानी बाइसेक्शन, रेगुला फाल्सी और न्यूटन रैप्सन, तीनों को अच्छी तरीके से आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए अगर हम इस पेपर को देखें तो ये पेपर आप सभी का रहने वाला है दो हज़ार बाईस का पेपर है, ठीक है, ये दो हज़ार बाईस का पेपर है। और दो हज़ार बाईस के पेपर में भी देखेंगे तो इस तरीके से आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ज़्यादा पूछा गया है। और उसके साथ ही साथ जिस चीज़ की मैं बात कर रहा था मेरे प्यारे साथियों, हंड्रेड परसेंट का, ठीक है, इसके छः क्वेश्चन जो है मैं आने वाली वीडियोस में ज़रूर बताऊंगा। ये हंड्रेड परसेंट वाले क्वेश्चन है जो कि पूछे ही जा रहे हैं, ठीक है। सिम्पसन रूल जो कि मैंने बताया कि इंटीग्रेशन के पार्ट्स में न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन से जुड़े हुए हैं सारे क्वेश्चन हैं, तो इनकी प्रैक्टिस आपकी अच्छी तरीके से होनी चाहिए। और जिस चीज़ को मैं कह रहा था कि पिछले दो सालों से रिपीट हो रहा है, वो रिपीट हुआ है फिर से एक बार हंड्रेड परसेंट की तौर पे। तो पिछले साल अगर रिपीट नहीं हो पाया है दो हज़ार तेईस में, तो हो सकता है कि आपके दो हज़ार चौबीस में उसकी फिर से भरपाई हो जाए। ये आपका हिंदी में है, ठीक है, पेपर सेम ही है, लेकिन ये कंप्लीट हिंदी में नहीं है, तो इसको जब पीडीएफ में आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ तो वो आप इंग्लिश वाले सेक्शन से इसको देख लेना। क्लियर हो गई बात। आइए लास्ट ईयर के पेपर की तरफ चलते हैं। ये आपका लास्ट ईयर का पेपर कुछ इस तरीके से आया था, ठीक है।
लास्ट ईयर के पेपर पे हम पहले छोटे छोटे क्वेश्चंस नहीं देखेंगे, लेकिन अगर लास्ट ईयर के पैटर्न को अगर आप देखोगे तो पूरी तरीके से इंटीग्रेशन को एकदम उड़ा दिया है, ठीक है। तो इंटीग्रेशन को आपको एकदम अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके रखना है। और यहाँ पर भी देखेंगे तो बहुत दिक्कत हुई थी बच्चों को और नंबर भी कम आए थे इसकी वजह से, क्योंकि लोगों ने इक्वल सब पे काम किया था। लेकिन इन्होंने ऐसा वैसा करना नहीं चाहिए कि पूरी तरीके से आप सभी इंटीग्रेशन के ऊपर ही डिपेंड हो जाओ। बट अगर हम तीसरे क्वेश्चन से देखेंगे तो इंटीग्रेशन ही आया है और डेफिनेट इंटीग्रल का क्वेश्चन हमेशा आया है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों, ये हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन होता है, ठीक है। अगर हम हिंदी फॉर्मेट में आपको लेकर के चलें, वैसे मैंने टिक कर दिया होगा हिंदी फॉर्मेट में, जी हाँ, देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रेणी में गोले का आयतन जो है डेफिनेट एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस है। जो मैं कह रहा था मेरे प्यारे साथियों कि जो लास्ट ईयर पैटर्न हुआ है वो ब्रेक हो गया है, ठीक है। न्यूटन रैप्सन हो गया, आपका बाइसेक्शन हो गया, रेगुलर फाल्सी हो गया, तो इन क्वेश्चंस को नहीं पूछा गया है। तो ये थी आपकी कंप्लीट प्रीवियस ईयर पेपर। कुछ क्वेश्चंस का अंदाजा आपको हो गया होगा। अब बात करता हूं कि आपको इसकी पीडीएफ कहां पर मिलेगी, तो चलिए उसको आप सभी के साथ शेयर करते हैं। देखिए, आपको पीडीएफ हम Gyan With Sachin के मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रोवाइड कर रहे हैं। अब ध्यान से सुन लीजिएगा कि एप्लीकेशन पर कहाँ रहेगी पीडीएफ। तो एप्लीकेशन पे आपके पीवाईक्यू सेक्शन एक बना होगा, ठीक है, तीसरे नंबर या चौथे नंबर पे, तो वहां पर ये पीडीएफ ऑलरेडी अपलोडेड है। और सारे सब्जेक्ट की पीडीएफ जो है वो आपके टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है। तो टेलीग्राम चैनल कहाँ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है दोनों का, एप्लीकेशन का भी सर्च कर सकते हो Gyan With Sachin, और टेलीग्राम का सिंपली Gyan With Sachin सर्च कर सकते हो। तो टेलीग्राम पे भी साढ़े आठ हज़ार के ऊपर ऑलरेडी मेंबर्स मौजूद हैं, आप सभी का प्यार है। तो वहाँ पर भी आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिलेगा। आने वाला प्रीवियस ईयर पेपर जो होगा वो टेलीग्राम पे होगा और एप्लीकेशन पर होगा। तो दोनों को आप प्रॉपरली विजिट करते रहो और इस तरीके के पीडीएफ को आराम से आप प्राप्त कर सकते हो। तो देर मत कीजिए, एप्लीकेशन पे जाइए, अपने कोर्स को परचेज कीजिए, जो भी आप नोट्स लेना चाहते हैं आराम से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नोट्स को लीजिए और अपनी तैयारी को बेहतर ढंग से कीजिए Gyan With Sachin एप्लीकेशन के साथ। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.